हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है द्रोण स्कूल में। बच्चों, नवोदय विद्यालय के एंट्रेंस एग्जाम में OMR sheet भरी जाती है। आप सभी को पता है कि कुछ इस तरह की शीट आपको एग्जाम में मिलेगी। ये जो शीट आप अपने स्क्रीन के सामने देख रहे हो, ऐसी शीट आपको एग्जाम में मिलेगी जो रेड कलर की होगी और दोनों तरफ प्रिंटेड होगी। इसमें आपको अपना रोल नंबर, अपना नाम सबसे पहले तो भरना होता है और उसके बाद अपने आंसर जो है यहाँ पे देने होते हैं। जैसे क्वेश्चंस नंबर जो लिखा हुआ है, जैसे पहला क्वेश्चन नंबर है तो उसके आगे जो भी आंसर है ए बी सी डी आप यहाँ पे मार्क करोगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको OMR sheet अपना भरना होता है आपके एग्जाम में। तो इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल सही से एक्सप्लेनेशन के साथ बताऊंगा कि कैसे आपको OMR sheet भरनी है और क्या-क्या गलतियां नहीं करनी है। देखो, बहुत सारे बच्चे ना लास्ट लास्ट में ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिनसे उनका OMR sheet reject हो जाता है। और OMR sheet reject होने का मतलब कि आपकी सारी मेहनत पे पानी फिर जाएगा। आपने जितना भी मेहनत किया हुआ है, जितनी भी प्रैक्टिस की हुई है, जितनी भी अच्छी आपकी तैयारी है, फिर कोई मतलब नहीं रह जाएगा, फिर किसी काम का वो नहीं रह जाएगा। क्योंकि कुछ ऐसी गलतियां हैं बच्चे कर देते हैं जिसकी वजह से उनका OMR sheet reject हो जाता है, ठीक है। वो गलतियां आपको नहीं करनी है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना। बेटा टाइम कम है आप सभी के पास, एग्जाम टाइम है, इसलिए चाहो तो वीडियो को 1.5x या 2x पे देख सकते हो, यानी दुगनी स्पीड पे, लेकिन देखना पूरा, ठीक है। एक एक चीज़ आपके लिए यूजफुल है, एक एक मोमेंट ज़रूरी है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो देखो इस तरह का OMR sheet आपको मिलेगा, है ना। ये पहला पेज है OMR sheet का, ये आप देखो ये पहला पेज है। पहले पेज में ये सारी जानकारी आपको भरनी होगी। दूसरा पेज देखो, ये वाला दूसरा पेज है जो कि मेन पेज है आपका, है ना। इसमें आपको अपने आंसर्स फिलअप करने होंगे और पहले वाले पेज में आपको क्या करना है, अपने बेसिक डिटेल्स फिलअप करने हैं इस वाले पेज में। तो थोड़ी सी चीज़ें हम लोग जानते हैं। सबसे पहले इंस्ट्रक्शन पे चलते हैं, एक एक चीज़ देखते हुए चलते हैं। देखो, अच्छा एक बात आपको बता देना चाहता हूँ कि जैसे यहाँ पे देखो कैंडिडेट का नेम लिखना है, यहाँ आप अपना नाम लिखोगे, है ना। लेकिन हो सकता है कि OMR sheet में कोई बदलाव आए थोड़ा बहुत और ये जो नाम लिखना हो, नाम लिखने वाला कॉलम है वो सेकेंड पेज पे यहाँ कहीं दे दे, तो उससे बेटा घबराना नहीं है, आपको पढ़ना है, चीज़ें पता चल जाएंगी। जैसे नाम यहाँ पे लिखना है तो यहाँ लिखो, और अगर अगले पेज पे लिखना हुआ इस वाले पेज पे तो इस वाले पेज पे लिख देना। यहाँ पे तो तुम्हें दिखेगा ही कि क्या लिखना है, है ना। बस एक बार देख लो कि किस तरीके से भरना है। आपका रोल नंबर यहाँ पे भरना है। जैसे कि मान लो कभी-कभी रोल नंबर केवल न्यूमेरिकल होता है, जैसे 1 2 3 4 5 7 0 इस तरह का। कभी-कभी इसमें एक लेटर भी होता है, जैसे कि आपका रोल नंबर हो सकता है J two zero one seven three six, इस तरह का भी हो सकता है। तो जैसा भी आपका रोल नंबर है उस तरीके का OMR sheet आपको मिलेगा। अगर आपके रोल नंबर में अल्फ़ाबेट्स भी हैं तो यहाँ पे अल्फ़ाबेट वाला कॉलम मिलेगा, 1 2 3 4 नहीं रहेगा, यहाँ पे ए बी सी डी से लेकर के जेड तक का कॉलम रहेगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ में कंफ्यूज नहीं होना बेटा। और शायद इस बार के जो रोल नंबर्स आपको मिले हैं उसमें अल्फ़ाबेट भी हैं, तो उसमें यहाँ पे आप देखोगे अपने जब एग्जाम सेंटर में जाओगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे ए बी सी डी इस तरी-, तरीके से जेड तक के कॉलम आपको दिखेंगे, ठीक है। और जहाँ पे आपको अपने न्यूमेरिकल रोल नंबर्स भरने हैं, जैसे 1 2 3 4, वहां पे तो इसी तरह के कॉलम दिखेंगे, तो वहां पे कोई दिक्कत वाली बात आपको नहीं होगी।
ठीक बेटा, बात समझ में आ रही है? तो चलो स्टार्ट करते हैं। मान लो कि मेरा रोल नंबर है, लेट सपोज कि मेरा रोल नंबर है J one two three four five six, तो मैंने यहाँ पे रोल नंबर इस तरीके से भर देना है, आसानी से भर लोगे, ठीक है। और एक चीज़ का ध्यान रखना, ये लाइन वाइन नहीं खींचनी है बेटा, इस पे ना कोई भी आपको एक्स्ट्रा निशान, एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं लगाने हैं, समझ रहे हो। जितना कहा गया है उतना ही करना है, जितना जितने कॉलम्स दिए हुए हैं वही चीज़ें, उतनी ही चीज़ें आपको यहाँ पे भरनी है। नेक्स्ट देखो, अभ्यर्थी का नाम बड़े अक्षरों में यानी कि कैपिटल लेटर्स में आपको भरना है, ठीक है। जैसे कि मान लो मेरा नाम है अगर अशोक कुमार, तो मैंने A S H O K and K U M A R, ये मैंने क्या लिखा, बड़े अक्षरों में लिखा, छोटे अक्षरों में नहीं, यानी स्मॉल लेटर्स में नहीं, आपको कैपिटल लेटर्स में लिखना है। पिता का नाम, पिता का नाम यहाँ पे लिख दो। मान लो कि पिता का नाम, मान लो कि मेरे ए बी सी यादव है, तो मैंने ए बी सी यादव लिख दिया पिता का नाम, ठीक है। आपके पिता का नाम जो भी हो आप लिख लेना। यहाँ पे बड़े अक्षरों में देखो कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ है, तो कैपिटल लेटर्स में ही आपको लिखना है, इस बात का ध्यान देना है, ठीक है बेटा। अब देखो यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन आपको दिए हुए हैं। देखो ये तो पहला पेज है अपना, जो ये सेकंड पेज है ना, इसमें देखो आपको रोल नंबर भरना है और आपके आपका जो मेन टेस्ट बुकलेट नंबर है वो क्या होता है मैं बताऊंगा अभी आपको। जो मेन टेस्ट बुकलेट नंबर होता है उसको यहाँ पे भरना है, और आपका जो स्टेट है, डिस्ट्रिक्ट है, ब्लॉक है, सेंटर है, ये जो कोड है ना, ये आप अपने इन्विजिलेटर से पूछ सकते हो, आपके एडमिट कार्ड में भी दिया रहेगा, तो ये आप भर सकते हो। ध्यान रखना जहां भी आपको कंफ्यूजन होता है, आपके जो परीक्षक होंगे एग्जाम में, यानी कि जो टीचर होंगे आपके एग्जाम हॉल में, उनसे जरूर पूछना बेटा। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आता है ना तो उनसे पूछ करके ही भरना, अपनी ज़बरदस्ती मत करना, फिर गड़बड़ हो जाएगी और दिक्कत आएगी बेटा, तुम्हारा OMR sheet जो है जांच नहीं होगा और फिर रिजेक्ट हो जाएगा, वो सारी चीज़ें, सारी मेहनत बेकार हो जाएंगी। देखो कुछ इंस्ट्रक्शन है, जरा पढ़ते हैं, इसी हिसाब से हमें चलना है। पहला क्या कह रहा है कि नीले या फिर काले बॉल पॉइंट पेन का यूज़ करना है। देखो मैं तो रिकमेंड करता हूं आप सभी को कि आप ब्लैक बॉल पॉइंट पेन ही ले जाएं, क्योंकि ये डार्क चलता है और जल्दी रिकॉग्नाइज कर लेती है मशीन जो होती है ना, जल्दी रिकॉग्नाइज कर लेती है डार्क कलर्स को। तो आप जो है ब्लैक पेन ही लेके जाएं, दो पेन लेकर जाएं या दो से ज़्यादा भी ले जा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना ये पेन ऐसे लेके जाना ना जो थोड़ा घिसे हुए हों, चले हुए हों। ऐसा नहीं कि भाई दुकान पे गए और नया पेन बिल्कुल लिया और उसको फिर एग्जाम में लेकर के चले गए, ये मत करना बेटा, क्योंकि वो पेन आप देखे होगे कि जो नया, जो एकदम नया नया पेन होता है ना, वो थोड़ा अच्छे से चलता नहीं है, तो थोड़ा घिस लेना, एक दो बार रफिंग उससे कर लेना, तब लेके जाना। और गोले को अच्छे से भरना है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो गोले हैं ना उनको पूरी तरीके से भरना है और इतना ज़्यादा डरना भी नहीं है। कुछ बच्चे बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं कि सर एकदम थोड़ा सा एक मतलब एक मिलीमीटर से भी कम का, एक मिलीमीटर खैर ज़्यादा ही हो गया, लेकिन पॉइंट वन एम एम का भी अगर वो गैप छूट गया तो क्या नहीं लेगी मशीन, मशीन उसको कैप्चर नहीं करेगा, हो जाएगा बेटा, इतना ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है ना। जैसे आपने एकदम ज़्यादा ही, जैसे ये देखो यहाँ पे एकदम ज़्यादा ही छोड़ दिया है तो फिर दिक्कत वाली बात है, लेकिन ठीक है अगर थोड़ा बहुत छूट जाता है, जैसे कि मान लो मैं भर के दिखाता हूँ, जैसे अगर आपने ऐसे भरा है ना बेटा, इस तरीके से भरा, इस तरीके से, अब ये देखो ऊपर थोड़ा सा बिल्कुल हल्का सा छूटा हुआ है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ना है।
तो इस चक्कर में आप ज़्यादा टाइम मत व्यतीत कर देना। अगर आप ज़्यादा टाइम, बहुत ज़्यादा टाइम इसमें खर्च कर दोगे तो आपका टाइम बहुत कम हो जाएगा ना, और आप, आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए कम टाइम मिलेंगे। इसलिए बहुत ज़्यादा टाइम इसमें आपको नहीं गंवाना है, आपको जल्दी जल्दी भरना है, लेकिन प्रैक्टिस रहेगी तो अच्छे से भर पाओगे। इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ कि इसको प्रिंट करा लेना। OMR sheet तो आप सभी को ग्रुप में मैंने दे दिया है और द्रोण स्कूल के ऐप के अंदर भी अवेलेबल है, तो OMR sheet तो मिल ही जाएगा, कहीं से भी मिल जाएगा। खैर ग्रुप में मैंने पिन कर दिया है मैसेज टेलीग्राम ग्रुप पर, तो वहाँ से ले लेना, डाउनलोड कर लेना और इसको प्रिंट करा लेना, दो चार दस बार प्रैक्टिस कर लेना अच्छे से। मैं तो कहता हूँ बेटा अभी से ना OMR sheet पे ही प्रैक्टिस करो, जो भी आप मॉक टेस्ट लगा रहे हो, जो भी आप बेटा मॉडल पेपर्स लगा रहे हो, वो सारी जो प्रैक्टिस है OMR sheet पे कंप्लीट फिलअप के साथ करो। कंप्लीट दो घंटे का टाइम दो, बैठो दो घंटे, ठीक है ना। चलो ये चीज़ हो गई। तो इस तरीके से पूरा पूरा भरना है। देखो कहीं भी ना दो आपको गोले नहीं भरने हैं एक क्वेश्चन के लिए, एक क्वेश्चन के लिए सिर्फ एक ही गोला भरना है। देखो जैसे इसमें इसमें ये ये कट या फिर राइट का निशान इसने लगाया है, राइट की मार्किंग की है, तो ये गलत है, यहाँ पे कट या राइट नहीं करना है आपको, उसको पूरा पूरा भरना है इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या लिख रहा है कि किसी भी गोले में किसी किसी उत्तर के लिए एक बार गोले में निशान लगाने के बाद कोई परिवर्तन अनुमान्य नहीं है, नहीं है, यानी कि कुछ भी आप चेंज नहीं कर सकते हो, ये तो आपको पता ही है। उत्तर पत्रिका पर अन्य कहीं कोई निशान ना लगाए, मतलब कोई और निशान, कोई और मार्किंग आपको नहीं करनी है, रफ वफ मत करने लगना, ठीक है ना। Rough work must not be done, मतलब रफ वर्क नहीं आपको करना है, जाहिर सी बात है, इतने होशियार तो आप हो ही, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर उत्तर पत्रिका में दिए गए क्रमांक के सामने संगत गोले में निशान लगाकर दीजिए। बहुत ही क्लिष्ट सा हिंदी है, बहुत कठिन सा हिंदी है, मैं तुमको समझाता हूँ कहना क्या चाह रहा है ये। ये कहना ये चाह रहा है बेटा, देखो मैं सेकंड पेज पे आपको दिखाता हूँ। कहना ये चाह रहा है कि भाई अगर तुम्हारा क्वेश्चन नंबर वन है तो क्वेश्चन नंबर वन के सामने जो A B C D option दिया हुआ है उसी में से किसी एक को आपको फिल करना है जो भी, जो भी आपको सही लगता है। लेट सपोज आपको ए वाला सही लगता है बेटा, तो ए वाले को अच्छे से फिल कर दो इसको ब्लैक कलर से, इसको एकदम अच्छे से इस तरीके से तुम फिल कर दो ए वाले को, ठीक है ना, पहले का ए हो गया। अच्छा एक बात और आपको बताऊं कि मैंने अभी एक वीडियो अपलोड की है स्ट्रैटेजी वाली बेटा, स्ट्रैटेजी वाली जो वीडियो अपलोड की है उसमें मैंने बताया है कि किस तरीके से थ्री फेज स्ट्रैटेजी आपको अपनानी है, यानी कि पहले फेज दूसरे फेज में 45-45 मिनट का समय देना है आपको और लास्ट में 30 मिनट का समय बचेगा। एक बार अच्छे से देख लेना। पहले 45 मिनट में आपको OMR sheet नहीं भरने हैं, ध्यान रखना। अच्छा ये स्ट्रेटेजी अच्छा काम आएगा आपके और बढ़िया आपको नंबर ला के देगा। तो पहले 45 मिनट में OMR sheet मत भरना, जो भी चीज़ें आपको आ रही हैं वो क्वेश्चन पेपर में मार्क करते जाना, ठीक है। खैर वो तो देख लेना तुम, अभी OMR sheet की बात करते हैं। इस तरह से जिस तरह से मैं मार्क कर रहा हूँ, अलग अलग चीज़ें यहाँ पे लिख रहा हूँ, रफ कर रहा हूँ, तो उस तरह से आपको नहीं करना है। आपको सिर्फ जो चीज़ करनी है यहाँ पे एकदम टू द पॉइंट एग्जैक्ट वही करना है, ठीक। तो ये हो गया। अब देखो यहाँ नीचे से आपको ये पहले पेज पे एक बार चलते हैं। ये जो है पहले पेज पे, इससे आपको कुछ खास मतलब नहीं है, ये मैं आपको समझा दे रहा हूँ, बस आपके लिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि कैसे आप नेक्स्ट पेज को भरेंगे, बस ये इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है।
ठीक है। यहाँ देखो इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण उसमें क्या लिखा हुआ है देख लेते हैं एक बार। अभ्यर्थी इस बात का ध्यान रखें कि मुख्य प्रश्न पुस्तिका में छपा हुआ कोड और उत्तर पत्रिका के पृष्ठ दो में छपा हुआ मुख्य पुस्तिका कोड समान हो। अगर ऐसा नहीं है तो तुरंत कक्ष निरीक्षक को सूचित करें और अपनी मुख्य प्रश्न पुस्तिका एवं उत्तर पत्रिका बदलवाएं। देखो क्या कह रहा है, जरा समझो बात मेरी बेटा। यहाँ पे आप देखो एक कोड लिखा हुआ है, ये देख रहे हो, ये कोड लिखा हुआ है three zero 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 one, ये कोड लिखा हुआ है, सात अंकों का, छह अंक का हो, हो सकता है, पाँच अंक का हो सकता है, तो इट डिपेंड्स, है ना। तो जि, जितने भी डिजिट का ये कोड है, जो भी कोड है, यही कोड आपके क्वेश्चन पेपर में भी छपा हुआ होगा। तो इंस्ट्रक्शन में ये यही कहना चाह रहा है भाई कि जो कोड यहाँ पे छपा हुआ है वही कोड जो है आपके प्रश्न पत्र में भी, यानी कि क्वेश्चन पेपर में भी छपा हुआ होगा। आपको मिला लेना है कि भाई ये कोड और जो आपके क्वेश्चन बुकलेट में कोड है वो इक्वल, वो बराबर है, वो समान है, सिमिलर है, है ना। अगर वो बराबर नहीं है, अगर वो एक जैसा नहीं है, तो आपको तुरंत अपने इन्विजिलेटर से कहना है, अपने टीचर से कहना है कि सर देखिए ये बराबर नहीं है, ये अलग अलग शीट है, मतलब मेरे मेरे क्वेश्चन पेपर के लिए अलग शीट आएगी और ये कोड जो है वो बराबर नहीं दिख रहा है मुझे, इक्वल नहीं नज़र आ रहा है, ठीक है। तो आपको उसको बदलवा लेना है। बात समझ में आ रही है? ये काम जरूर करना है। दूसरी चीज़ बेटा, ये गलती कर देते हो, ये जो कोड है ना यहाँ पे बुकलेट कोड जो है, जैसे ए बी सी डी, ये बुकलेट का कोड होता है जिसमें क्वेश्चंस अलग अलग ऑर्डर में होते हैं। जैसे कि मान लो मेरे किसी मेरे क्वेश्चन पेपर में अगर पहला क्वेश्चन है कोई फ्रैक्शन वाला क्वेश्चन है, तो हो सकता है मेरे पीछे जो स्टूडेंट बैठा है, जो कैंडिडेट बैठा है, उसके पहले क्वेश्चन में कोई परसेंट वाला क्वेश्चन हो, है ना। तो क्वेश्चन का ऑर्डर जो है, जैसे पहला क्वेश्चन पे कौन सा क्वेश्चन होगा, दूसरे नंबर पे कौन सा क्वेश्चन होगा, वो अलग अलग होता है अलग अलग कोड में। तो इसीलिए आपको ये कोड मिला लेना है बेटा कि ये कोड जो यहाँ पे लिखा हुआ है और जो कोड आपके क्वेश्चन पेपर में लिखा हुआ है वो सेम है कि नहीं, वो समान है कि नहीं। तो दो चीज़ों का ध्यान रखोगे पक्का। एक बार कमेंट में लिख दो बेटा कि मास्टर बात समझ में आ गई, ये वाला चीज़ और ये वाला चीज़, इन दोनों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो ये पहले पेज में लास्ट में इंस्ट्रक्शन में यही कहा था उसने, ये आपको मैंने बातें समझा दी बहुत अच्छे से। तो आई होप कि पहले पेज की जितनी भी जानकारी है आपको समझ में आ गई है और आप भर लोगे। अब चलते हैं अपन सेकंड पेज पे। देखो ध्यान से समझना बेटा बात, यहाँ पे रोल नंबर शायद आपका इस बार मेरे ख्याल से वो वाला मिला है ना, अल्फा अल्फा न्यूमेरिक वाला मिला है, मतलब आप में अल्फ़ाबेट भी है, ए बी सी डी भी है और न्यूमेरिक भी है, एक दो तीन चार भी है। तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि यहाँ पे ना आपको ए बी सी डी, एक मिनट रुकना बेटा ज़रा, जस्ट गिव मी मिनट। तो यहाँ पे आपको ए बी सी डी कुछ इस तरीके से लिखा हुआ रहेगा, ज़रा रुकना। हाँ, तो यहाँ पे ऐसा कुछ A B C D E F G H इस तरह से लिखा हुआ रहेगा जेड तक। तो जैसे आपका जे है ना, यहाँ अगर जे है तो जे पे आई जे ए ये वाला जो है जे है तो जे को आप काला कर देना, ठीक है। उसके बाद J one two three four five six इस तरीके से है, तो यहाँ पे एक को काला करना, एक के नीचे एक। अच्छा यहाँ पे ना एक चीज़ का ध्यान रखना, देखो कई बार क्या होता है कि बच्चे पहले इसको गोले को काला करने लगते हैं, फिर गलती हो जाती है। मैं रिकमेंड क्या करता हूँ कि सबसे पहले आप इसको भर लो, जो भी रोल नंबर हो उसको इस कॉलम में, इस रो में आप भर लो, ठीक है। इसको भरने के बाद आपके सामने बिल्कुल क्लियरिटी होगी, बिल्कुल क्लियर होगा, ये क्लियरली दिखेगा कि भाई दो के नीचे मुझे दो भरना है। कई बार क्या होता है, जैसे ये तीन लिखा हुआ है ना, इसके बच्चे, इसके नीचे बच्चे चार भर देते हैं, चार को काला कर देते हैं। तो जब आप यहाँ पे नहीं लिखे रहोगे तो ये चार वाला इधर भर दोगे, ये चार वाला इधर भर दोगे, ये पांच वाला कहीं और भर दोगे, तो दिक्कत आ जाएगी बेटा। ध्यान से देखो, देखो एक के नीचे आपको एक को ही काला करना है, फिर दो के नीचे आपको दो को काला करना है, और तीन के नीचे आपको तीन को काला करना है। ये तो मैंने सीक्वेंस से लिख दिया इसलिए सीक्वेंस से ब्लैक करते हुए जा रहा हूँ, लेकिन आपका रोल नंबर तो अलग अलग होगा। मान लो, खैर यहाँ पे मैं कुछ और लिख के दिखाता हूँ, नहीं तो फिर आप कंफ्यूज होगे। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेवन लिख देता हूँ, या फिर टू लिख देता हूँ, यहाँ टू लिख देता हूँ मैं, ठीक है। तो टू के नीचे मैं टू को काला करूँगा, ठीक बेटा। यहाँ फाइव के नीचे मैं फाइव को काला करूँगा, जो मेरा रोल नंबर है वही मैं लिखूंगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ मान लो नाइन एक कर देता हूँ मैं, तो नाइन के नीचे नाइन को काला करूँगा। तो ये चीज़ समझ में आ गई क्या बेटा? एक बार लिख दो कमेंट सेक्शन में कि मास्टर ये रोल नंबर वाली कहानी समझ में आ गई। एक बार लिख दो कि रोल नंबर वाली कहानी समझ में आ गई, तो फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। इत्मीनान से बेटा, बहुत अच्छे से इसको करेंगे हम लोग, ठीक है। चलो अब देखो, अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट जो है वो आपको मुख्य प्रश्न पुत्रिका सॉरी <laughs> पुस्तिका, मुख्य प्रश्न पुस्तिका का कोड लिखना है, यानी कि मेन टेस्ट बुकलेट नंबर यहाँ पे लिखना है। देखो टेस्ट बुकलेट क्या है बेटा, यहाँ पे जो OMR sheet का नंबर दिया हुआ है ना, वही आपका टेस्ट बुकलेट का भी नंबर होगा, यानी कि आपके क्वेश्चन पेपर में एक नंबर लिखा हुआ होगा जिसको आपको सबसे पहले तो यहाँ पे लिख लेना है। लेट सपोज कि मेरे क्वेश्चन पेपर में अगर नंबर लिखा हुआ है three seven nine double zero one four, ये लिखा हुआ है मान के चलो, तो थ्री के नीचे मैं थ्री को काला कर दूंगा, सेवन के नीचे मैं सेवन को काला कर दूंगा, और नाइन के नीचे मैं नाइन को काला कर दिया मैंने, ठीक इस तरीके से अच्छे से। उसके बाद ये ज़ीरो ज़ीरो है तो ज़ीरो के नीचे इधर ज़ीरो भर दिया, और ये वाला ज़ीरो है तो ज़ीरो के नीचे इधर भी ज़ीरो भर दिया, ठीक है। वन के नीचे मैंने वन भरा बेटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, और चार के नीचे मैंने चार भर दिया। तो इस तरीके से आपको भर लेना है, ठीक है। अब देखो एक मिनट, मैंने कहा एक मिनट बेटा, देखो देखो ये ना हमने रोल नंबर में भर दिया, देखो ऐसी गलतियां करते हैं लोग <laughs> तो इस तरह की गलती नहीं करनी है बेटा। देखो सुनो, ये रोल नंबर के नीचे भर दिया, अब ये हड़बड़ी में ना ऐसी गलतियां हो जाती हैं, तो एक काम करते हैं बेटा, इसको ना इधर करते हैं। रोल नंबर तो ठीक है, इधर रोल नंबर हमने भर दिया है ऑलरेडी, और अच्छा इसमें मुझे भरना था, ये इस वाले में भरना था और मैंने दूसरे वाले में भर दिया। चलो तो इसमें फिर से भरता हूँ zero two three four nine seven one इस तरीके से। तो मान लो ज़ीरो यहाँ पे भर दिया, टू इधर भर दिया, कुछ भी जो भी होगा वो आपको भरना है, ये अंक मत भर देना, पता चले कुछ बच्चे ये रट के चले जाएं कि यही भरना है तो फिर गलती हो जाएगी, है ना।
तो इस तरीके से नीचे आप भर लोगे बेटा। चलो अब आगे चलते हैं, ठीक है, इसको मैं स्किप करता हूँ थोड़ा। सेवन, चलो भर ही लिया हूँ, एक और बचा है तो, और यहाँ पे वन है ना। अब एक चीज़ देखो, यहाँ आपका काम खत्म हो जाता है बेटा, यहाँ आपने भर दिया, अपना रोल नंबर भर दिया और मेन टेस्ट बुकलेट नंबर भर दिया। अब जो काम है वो बचा है इन्विजिलेटर का, यानी कि परीक्षक का, जो आपके क्लासरूम में टीचर होंगे ये काम वो करेंगे। देखो लिखा हुआ है कि to be filled by the invigilator, यानी कि जो परीक्षक होंगे वो भरेंगे इस चीज़ को। तो आपको इसके बारे में टेंशन नहीं लेना है, ये चीज़ वो भर देंगे, ठीक है। तो उनसे बोलना लास्ट तक अगर भरा नहीं हुआ तो उनको बुला के भरवा लेना पहले, ठीक है ना। ये खुद मत भरने लगना बेटा, ये खुद मत भरना, ये सब वही भरेंगे, स्टेट डिस्ट्रिक्ट का कोड, ब्लॉक का कोड, सेंटर का कोड, ये वही भरेंगे। तो इसमें खुद आपको कुछ नहीं करना है। बात आ रही है समझ में? चलो अब जैसे मैंने स्ट्रैटेजी बताई है आपको, उस तरीके की स्ट्रैटेजी आपको फॉलो करनी है बेटा। और एक एक क्वेश्चन देखो, टोटल अस्सी क्वेश्चन है इसमें। ये देखो लास्ट वाला क्वेश्चन एटी नंबर का क्वेश्चन है और शुरू का फर्स्ट नंबर का। तो इस तरीके से आप ये मत समझ लेना कि इसके बाद एक के बाद ये वाला दो है बेटा, ये एक के बाद दो इस तरीके से नंबरिंग दिख रही है, तो नंबरिंग पे ध्यान देते हुए जाना है और सभी क्वेश्चन का जो भी आंसर है आपको भरना है। जैसे ए का अगर पहले का अगर बी आंसर है तो मैंने बी भर दिया, मान लो कि छठवें का आपका डी आंसर है तो मैंने डी भर दिया। अब देखो थोड़ा सा अगर मान लो बाहर भी जाता है ना तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। देखो मान लो कि ऐसा मैंने भरा और थोड़ा सा ये बाहर चला गया, तो बेटा इसमें ऐसा घबरा मत जाना कि अब बाहर चला गया अब क्या होगा, ठीक है। इसमें इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हे राम भैया ये तो बाहर चला गया अब तो मेरा रिजेक्ट हो जाएगा, डरना नहीं है बेटा, थोड़ा बहुत चलता है। इसीलिए मैं तुमको थोड़ा सा ना रिलैक्स कर रहा हूँ कि भाई ठीक है, इतना चलता है, इतना टेंशन मत लेना, है ना। यहाँ जैसे कि ए में थोड़ा सा मैंने कम कर दिया, थोड़ा सा मान लो बचा हुआ है, तो फिर अब तुम ऐसा मत इस पर टाइम देने लग जाना कि बहुत ही तुम्हारा टाइम लग जाए। तो थोड़ा बहुत चलता है लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, तो ऐसे आप भर सकते हो, जल्दी जल्दी भरना है, प्रैक्टिस करोगे तो जल्दी जल्दी चीज़ें हो जाएंगी। अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है invigilator to put centre stamp in blue और ब्लैक, तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे जो आपके टीचर होंगे वो यहाँ पे अपना स्टैम्प लगाएंगे, वो मुहर लगाते हैं ना, स्कूल का नाम यहाँ पे लिखा होता है और उनका साइन वगैरह होता है, तो वो चीज़ यहाँ पे करेंगे, आपको यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखो signature of the candidate in running hand, तो आपको ना जैसे आप नॉर्मल लिखते हो कैपिटल लेटर में नहीं, नॉर्मल जैसे आप आपकी लिखावट है ना, आपकी राइटिंग है, उस राइटिंग में यहाँ पे अपना सिग्नेचर करना है। जैसे मैंने अशोक कुमार नाम लिखा था, तो आप इंग्लिश, आप हिंदी या इंग्लिश किसी में भी लिख सकते हो, हिंदी में लिखना चाहो तो ऐसे लिख सकते हो अशोक कुमार, या फिर अगर आप इंग्लिश में लिखना चाहो तो इंग्लिश में भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इंग्लिश में आप ऐसे लिख सकते हो अशोक कुमार, ठीक है बेटा, तो ऐसे आप कर सकते हो। इसमें आपको पूरा नाम लिख देना है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात आपको नहीं आएगी। बाकी सिग्नेचर ऑफ द इन्विजिलेटर, मतलब जो परीक्षक हैं, जो पर्यवेक्षक हैं, उनका यहाँ पे सिग्नेचर लगेगा, साइन लगेगा, तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो एक बार फिर से आपको बता देता हूँ आपका काम कहाँ कहाँ है वो ज़रा देखना। देखो बेटा, सबसे पहले तो सबसे पहले फर्स्ट पेज पे चलते हैं। देखो यहाँ पे ये जो चीज़ करना है ये आप ही को लिखना है, रोल नंबर, ये नाम आप ही को लिखना है, पिता का नाम आप ही को लिखना है। तो ये तीनों चीज़ें वन टू एंड थ्री ये कर लोगे, ठीक, उसके बाद नीचे आपको कुछ नहीं करना है, ध्यान रखना। इधर आ जाओ एक बार ना, अगर OMR sheet का पैटर्न चेंज भी होता है तो आप यहाँ पे देखना, जहाँ पे लिखा होगा to be filled by candidate, वहाँ पे तो तुम्हें खुद ही करना है। जहाँ पे भी इन्विजिलेटर आ जाए, इन्विजिलेटर का मतलब होता है कि जो आपके कमरे में टीचर होते हैं, तो जहाँ भी इन्विजिलेटर आ जाए वहाँ पे आपको नहीं लिखना है, ठीक है ना, वहाँ आपके टीचर्स लिखेंगे। और बाकी जाहिर सी बात है बेटा आंसर तो आप ही दोगे, है ना, अब आंसर थोड़ी ना टीचर देने बैठेगा, ठीक है। तो ये आंसर इस तरीके से टीचर आप जो है दे लोगे। और यहाँ पे इन्विजिलेटर देखो फिर आ गया इन्विजिलेटर, तो इन्विजिलेटर का मतलब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आप यहाँ पे अपना नाम लिख लोगे, साइन कर दोगे। ठीक बात समझ में आ रही है? चलो I hope कि आपको सारी चीज़ें समझ में आई हैं बेटा। आगे जो आगे जो है वीडियो को समाप्त करने से पहले मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि अर्जुन बैच हमारा नवोदय विद्यालय की तैयारी कराता है, तो अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं तो अर्जुन बैच ले सकते हैं। फिलहाल नवोदय अल्फा जो बैच है ना वो अगले साल की तैयारी के लिए है। अगर आपके भाई बहन या आप खुद ही अगले साल की तैयारी कर रहे हो तो नवोदय अल्फा बैच ज्वाइन करके अच्छे से अपनी तैयारी कर सकते हो। इसमें video lecture, chapter test, exercise question, Telegram group सब कुछ आपको मिलेगा। लेकिन अभी आपके लिए क्या है ना, तीस मॉक टेस्ट की जो सीरीज़ है ये बहुत बेहतरीन सीरीज़ हमने डिजाइन किया है आप सभी के लिए, जिससे आपको काफ़ी सक्सेसफुल, ये आपके लिए काफ़ी सक्सेसफुल होगा एंड आपके आप, आपके सक्सेस में काफ़ी हेल्प करेगा टू बी ऑनेस्ट, ठीक है। तो ये तीस मॉक टेस्ट की सीरीज़ में जरूर से एनरोल करें। द्रोण स्कूल का ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, अवेलेबल है प्ले स्टोर पे, डाउनलोड प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं द्रोण स्कूल का ऐप। और आप इस तीस मॉक टेस्ट को, थर्टी मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं, ये भी सोल्यूशन के साथ है, ठीक है। तो इसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन आपके आएंगे, आप देखना बेटा फिफ्टी मॉडल पेपर की जो सीरीज़ है ये लगातार हमारा दो सालों से, दो दो तीन सालों से लगातार ये ट्रेंड में है और लगातार बच्चे इस चीज़ को, इस चीज़ में एनरोल करके, मॉडल पेपर में एनरोल करके अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो model papers with video solution है, तो आप इसमें ज़रूर से एनरोल करें अगर आप बहुत अच्छा परफॉर्म करना चाहते हैं, एक फाइनल टच देना चाहते हैं अपनी प्रिपरेशन को, तो इसमें ज़रूर से एनरोल करें। और बाकी बेटा ये जो टेलीग्राम ग्रुप है इसको ज्वाइन कर लेना, अब डेली अपडेट्स के लिए इसमें आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी। कोई जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं, बैच से रिलेटेड, OMR sheet वगैरह से रिलेटेड, मतलब कुछ भी ऐसा अगर ऐप से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए, बैच लेने से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए, कहीं पेमेंट में प्रॉब्लम हो रही है, अगले साल की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं six two six zero three double eight three six one. WhatsApp भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। So we are available on WhatsApp as well, so you can call us on six two six zero three double eight three six one और you can text us on six two six zero three double eight three six one पे, ठीक है। बाकी बेटा एक चीज़, जो सैनिक अल्फा हमारा बैच है ये अगले साल के लिए सैनिक सैनिक की जो तैयारी कर रहे हैं बच्चे, sainik school की, उसकी तैयारी करवाता है और नवोदय अल्फा नवोदय की तैयारी करवाता है। इस बात का ध्यान रखें, जरूर से अपने दोस्तों को रिकमेंड करें। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट रहा होगा, मजा आया होगा, सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी बिल्कुल क्लैरिटी के साथ। अगर समझ में आ गया है बेटा तो लास्ट में मुझे पता चले कि आपने लास्ट में वीडियो देखा है लास्ट तक, तो एक बार लिख दो अपना डायलॉग, लिख दो गुरुजी स्वाहा, लिख दो बेटा गुरुजी स्वाहा, एक बार कमेंट सेक्शन में लिख दो, मजा आ गया लिख दो एक बार। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तैयारी करते रहो बेटा, ऑल द वेरी बेस्ट।